आज मेडिकल साइंस उस इस तर पर पहुँच गया है सद्गुरू कि हमें मरीज को छूना तक नहीं पड़ता जब कोई मरीज मेरे क्लिनिक में आता है तो वो हर तरह के टेस्ट करवा चुका होता है सब कुछ हो चुका है, सारे चित्र सामने है हिस्ट्री लिखी हुई है, सब कुछ प्लान हो चुका है टेक्निकली मैं रिपोर्ट देकर मरीज को बोल सकता हूँ आपको बाइपास की जरुवत है या वाल्व रिप्लेस्मिंट की जरुवत है लेकिन मैं फिर भी हमेशा अपना स्टेतोस्कोप लेकर उसकी चाती पर रखता हूँ, धड़कन सुनता हूँ मरीज की आँखों में देखता हूँ उसके कंदे पर हात रखता हूँ मरीज को छूता हूँ और फिर उसे समझाता हूँ कि उसे क्या समस्या है और परिवार के साथ बात करता हूँ मैं नीजी तोर पर मानता हूँ कि उस स्पर्ष में सबसे ज़ादा हिलिंग पावर होती है हमारी बनाई हुई किसी भी चीज से ज़ादा क्या आप इसमें विश्वास करते हैं स्वामी जी? देखिए हमें एक बात समझनी होगी ये सच है कि हमारे एक हिस्सा मेकानिकल है मगर कुछ दूसरे आयाम भी है अक्सर मेकानिकल हिस्से में गड़बड़ी इसलिए आती है क्योंकि हम दूसरे आयामों पर ध्यान नहीं देते उनके जीवन में कमी ये है कि उनके जीवन को कभी छुआ नहीं गया जरूरी नहीं कि शारिरिक स्पर्ष तो बसे कभी वक्ती है मूल रूप से उनके जीवन को किसी भी चीज ने छुआ नहीं है किसी भी चीज के न छूने का मतलब जरूरी नहीं है कि वो कोई रिष्टा ही हो आपको बहुत सी चीजें छू सकती है पता नहीं कि आप में से कितने लोग पिछली बार कब कितने सालों पहले आपने सूरज को उकते देखा था या ढलते देखा था या चांद को उकते देखा था मैं कहा रहा हूँ कि आपको कोई भी चीज पर्ष नहीं करती पिछली बार कब आपने किसी फूल के खिलने का इंतजार किया? कभी नहीं आपने पिछली बार अब ध्यान दिया किसी तितली पर या पत्ते पर या फूल पर या किसी और इंसान पर आप बस Of course You don't like faces, you like the Facebook आपको लोगों के face पसंद नहीं, बस Facebook पसंद है जीवन के साथ आपका संपर्ख, चाहे वो इनसान हो, जानवर हो, पौधे हो, या बस आपके आस-पास के तत्व हो, कितने लोग थोड़े जुड़ाव के साथ उस भोजन पर नज़र डालते हैं, जिसे वो खाने वाले हैं, या क्या ये उन्हें छूता है? नहीं, तो आखिरकार या तो एक डॉक्टर आपको छूएगा, या अंत में चिता जमाने वाला आपको छूएगा, अगर हालाद बिगडेंगे, तो किसने किसी को आपको छूना ही पड़ेगा, तो क्या स्पर्ष का महत्व है? जबरदस्ट महत्व है, जरूरी नहीं है कि स्प कुछ समय बाद आपके साथ ऐसा हो सकता है, मगर यह हो रहा है, आप उस दिशा में बढ़ रहे हैं, क्योंकि जिसे आप जीवन कहते हैं, बहुत एक स्तर पर भी, अब ये, अब ये एक आम जानकरी है कि आपके शरीर में कोशिकाओं यानि सेल्स की संख्या आकाश गंगा मे मौझूद तारों से भी अधिक है, ठीक के? अगर ये तय करने में आपका कुछ प्रभाव हो कि वो कैसे पैदा होंगे तो आपके दिल को ठीक किया जा सकता है दिमाग को ठीक किया जा सकता है हर चीज को ठीक किया जा सकता है क्योंकि आपके पास हर सेकंड अपने जीवन को नया रूप देने का अफसर है मगर चूंकि आप जीवन से पूरी तरह बेखबर हैं जब मैं कहता हूँ जीवन से बेखबर मैं चाहता हूँ कि आप इस पर गौर करें इस समय आप खुद को एक जीवित प्राणी भी नहीं कह सकते क्योंकि ज्यादतर समय आपके अंदर सिर्व विचार और भावनाय चल रही है विचार और भावनाय बस एक साइकोलोजिकल ड्रामा है इसका अस्तित्व के स्तर पर कोई महत्व नहीं है यहाँ हजार लोग बैठे हो सकते हैं और सभी हजारों अलग-अलग दुन्याओं में हो सकते हैं इसका मतलब कोई भी हकीकत में मौजूद नहीं है कोई भी जीवन के बारे में बस सोच रहा है आपके दिमागी दुनिया में जो चल रहा है दुर्भाग्य से वो जीवन की वास्तविक प्रक्रिया पर हावी हो गया है आप जीवन को अनुभव नहीं करते आप सिर्फ अपने आस पास के हालातों के बारे में सोचते और प्रतिक्रिया करते हैं विचार और भावनाएं हर चीज पर हावी हैं तो आज सुभा सूरज समय पर होगा आपके लिए ये बड़ी बात नहीं है आँ ठीक है तो क्या नहीं आपको समझना चाहिए अगर कल सुभा सूरज नहीं होगा तो अठारा घंटे में इस धर्ती पर लगभग सारा जीवन नश्ठ हो जाएगा तो मैं आपको बता रहूँ कि आज सुभा सूरज समय पर होगा मैं सही तरह के आवाजे सुनना चाहता हूँ सौर मंडल में कोई ग्रह किसी दूसरे ग्रह से नहीं तकराया पूरे ब्रहमांड में कोई दूरगटना नहीं उई इस अंतहीन ब्रहमांड में कोई दुरगटना नहीं हुई, सब कुछ बढ़िया चल रहा है मगर आपके दिमाग में एक बुरा ख्याल कीड़े की तरह कुल बुला रहा है और ये एक बुरा दिन है मैं कह रहा हूँ कि आपने जीवन का नजरिया पुरी तरह खो दिया आप ये भी भूल गएं कि आप वास्तव में क्या है ये एक तरह का पागलपन है एक बार जब आप अपने बारे में और इस अस्तित्व में अपनी भूमिका और स्थिती के बारे में सही नजरिया खो देते हैं, तो आप एक बीमारी बन जाते हैं. किसी डॉक्टर को ये डाइगनॉज करने की जरुरत नहीं है. ये पहले से ही चालू है. किसी दिन ये ऐसे स्थर पर पहुंच जाएगी, जब उनके इंस्ट्रुमेंट से असपर सुने इसकी जानकारी देंगे, मगर ये बीमारी चालू है, ये प्रक्रिय जारी है. जब ये एक सीमा से परे चला जाता है, तो वो आपका इलाज करेंगे, सरजरी करेंगे, मगर ये प्रक्रिय जारी है. आप पूरी ताकत से उस दिशा में बढ़ रहे हैं